जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर माह के 3 दिसंबर और 4 दिसंबर के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए दिसंबर माह के ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। आपके व्यापार के बारे में, करियर के बारे में, पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंध, स्वास्थ्य, शिक्षा, सभी के बारे में विस्तार से हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया है, और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए पहले हम जान लेते हैं कि इन दो दिनों में कौन सी तिथि होगी, नक्षत्र क्या बन रहे हैं, योग क्या होगा और चंद्रमा की स्थिति कैसी रहेगी, क्योंकि इसी के आधार पर हम इन दो दिनों के बारे में विस्तार से बातें करेंगे। तो 3 दिसंबर की बात करते हैं, शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है और घनिष्ठ नक्षत्र रहेगा जो कि दो बजकर अठारह मिनट तक है। इसके बाद शतभिषा नक्षत्र लग जाएगा। व्याघात नाम का योग बन रहा है दोपहर तक, उसके बाद घर्षण हर्षण नाम का योग बनेगा। ये मंगलवार का दिन है। चंद्रमा कुंभ राशि में है, सूर्य वृश्चिक राशि में है और अनुराधा नक्षत्र में है। 4 दिसंबर की बात करते हैं, शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है और जो इस दिन नक्षत्र होगा वो शतभिषा नक्षत्र है जो कि दोपहर तक रहेगा। उसके बाद भाद्रपद नक्षत्र शुरू हो जाएगा। इस दिन हर्ष नाम का योग है दोपहर तक, उसके बाद वज्र नाम का योग बनेगा। ये बुधवार का दिन है और चंद्रमा कुंभ राशि में है। इस दिन सूर्य अपना नक्षत्र बदल रहे हैं, सूर्य ज्येष्ठ नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं और ज्येष्ठ नक्षत्र में जब सूर्य प्रवेश करते हैं तो उच्च के होते हैं और बहुत अधिक बदलाव भी देखने को मिलते हैं। ज्येष्ठ नक्षत्र सबसे बड़ा नक्षत्र भी माना जाता है, जैसा कि इसका नाम है। तो ये जो दो दिन होंगे ये आपके लिए किस तरह से बीतने वाले हैं, चलिए जानते हैं। यदि चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो चंद्रमा कुंभ राशि में है जो कि आपकी राशि के छठे भाव में है, यानी चंद्रमा की स्थिति आपके छठे भाव में बनी हुई है। तो ये आप पाएंगे कि इन दिनों में आप अपने प्रति किसी को या फिर अपनों को बड़ा मददगार पाएंगे और उनके छोटे-छोटे प्रयास भी आपके दिल को छू जाएंगे। उनकी मदद और उनके प्यार के कारण आप उनके बहुत आभारी भी रहेंगे। लेकिन ध्यान रहे कि आप अपनों को उनके प्यार और मदद के लिए धन्यवाद देना बिल्कुल ना भूलें। चाहे वो छोटी ही मदद क्यों ना हो या बड़ी ही मदद क्यों ना हो, तो आप उनको धन्यवाद ज़रूर दें। इससे एक तो आप का जो व्यक्तित्व है उसके बारे में पता चलता है और दूसरा जिस व्यक्ति ने आपकी मदद की है वो हमेशा आपके लिए सामने खड़ा मिलेगा। तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखें। इस समय अगर आप कुछ बदलाव करने के बारे में सोच रहे हैं, फिर वो बदलाव आपके जो आप बिजनेस करते हैं उसके अंदर हो या आप किसी संस्था से जुड़े हैं तो उसके भीतर ही क्यों ना हो, तो अभी आपके दिमाग में कुछ बेचैनी सी रह सकती है, कुछ बेचैनी को लेकर आप थोड़ा असमंजस की स्थिति में पड़ सकते हैं। तो बदलाव की संभावनाओं को लेकर आप किसी बड़े से बात कर सकते हैं। अगर आप बात करना चाहें तो अपने उच्च अधिकारी से बात कर सकते हैं, जिस पर आप पूरी तरह से भरोसा कर सकें। तो बात करके आपको अपनी जो जो आपकी बातें हैं उनको आपको एक तो विचार आपके अच्छे आएंगे और बातों का रिजल्ट आपको अच्छे से मिलेगा। तो आप ज़रूर अपने किसी से बातें करके इस बात को सुलझा सकते हैं। अगर अंतर्राष्ट्रीय लेन देन में आप जुड़े हैं, अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार से आप जुड़े हैं, तो ऐसे व्यवसायियों को, ऐसे बिजनेसमैन्स को आज बहुत लाभकारी समय रहने वाला है। तो इस मौके का फ़ायदा आप ज़रूर उठाएं और जहां तक संभव हो सके अपने व्यापार को आगे बढ़ाने के बारे में आपको विस्तार बात करनी है। ये जो दो दिन होंगे ये आपके लिए कई तरह के लाभ के मौके भी लाएंगे और कुछ चीज़ों में सावधानियां भी बरतनी होंगी। जो बिजनेस करते हैं जातक, उनके लिए ये अवसर जो होंगे आगे बढ़ने के होंगे। तो नौकरी पेशा करने वाले लोगों के लिए भी ये बहुत ही अच्छा अवसर होगा। आपके मन में उत्साह का संचार होगा, आप बेहद आत्मविश्वासी रहेंगे, आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, जिससे अपने सभी कार्यों को सफलतापूर्वक आप कर पाएंगे। और इस समय जो युवा हैं उनको अच्छी जॉब के ऑफर आ सकते हैं। इस समय आप अपने भाई बहनों के साथ बड़ी ही खुशियों वाला समय बिताएंगे। भाई बहन बंधुओं के साथ निकटता आपकी बढ़ेगी। यदि कोई नया कार्य आप शुरू करना चाहते हैं तो बेहिचक आप कर सकते हैं, ज़रूर शुरू करें। नया जब अगर आपके मन में किसी कार्य को लेकर कोई आइडिया है, कुछ करना चाहते हैं, तो आप ज़रूर शुरू करें और उसमें आपको सफलता मिलने की पूरी पूरी उम्मीद बनी हुई है। इस समय आपके लिए वाहन खरीदने के भी योग बन रहे हैं। अगर आप काफ़ी दिनों से वाहन खरीदने के बारे में विचार कर रहे हैं तो ये दिन आपके लिए उपयुक्त है, आप वाहन खरीद सकते हैं। अगर आप प्रॉपर्टी में निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो प्रॉपर्टी में निवेश भी आप कर सकते हैं, उसके लिए भी ये उत्तम दिन रहेंगे। इस समय शादी विवाह की बातें आपके परिवार में हो सकती हैं। अगर आप शादी योग्य हैं, अभी तक नहीं हुई है, तो आपके लिए विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। परिवार वाले जोर शोर से वैवाहिक बातें इस समय कर सकते हैं। और यहाँ कुछ लोगों के लिए विवाह योग का, प्रेम विवाह का योग भी बन रहा है। तो अगर आप प्रेम संबंध में हैं तो अपनी किस्मत आजमा सकते हैं, परिवार वालों से बात कर सकते हैं। व्यापारी वर्ग के लिए बेहतरीन समय होगा, आ, लेकिन थोड़ी सी आपको सावधानी भी बरतनी होगी। किसी पर भी आंख मूंद कर भरोसा नहीं करना होगा।
कोई अगर आपको लालच दे, किसी चीज़ में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में बोले या फिर कोई ऐसा बिजनेस बताए कि साझेदारी में बिजनेस करना है, तो उससे आपको सावधानी रखनी होगी, वरना ये आपके लिए थोड़ी परेशानी वाला समय हो सकता है। तो इस चीज़ के लिए थोड़ी सावधानी बरतें। और सफलताओं में हालांकि बढ़ोतरी होगी, जिस कार्य को कर रहे हैं उस कार्य को करते रहने से सफलता ज़रूर मिलेगी। नया कार्य, नया व्यापार शुरू कर सकते हैं जिसमें आपकी पकड़ हो, जो आप सोचते हो कि हाँ ये आपको करना है, उस कार्य को कर सकते हैं। किसी के बहकावे में आकर आप कार्य ना करें। ये आपके लिए सफलता के सर्वाधिक योग इस समय आपके लिए बने हुए हैं। इन दो दिनों में किसी मनोरंजक कार्य का में भी आप जा सकते हैं या फिर किसी शादी विवाह में आप जा सकते हैं जिसमें आपका काफ़ी सारा समय भी व्यतीत होगा। इस समय परिवार का भी पूरा साथ आपको मिलेगा और शुभ समाचारों की प्राप्ति होने का बहुत ही योग है। आपको किसी न किसी तरह से कहीं ना कहीं से शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। या आपके बिजनेस में भी हो सकती है, परिवार वालों की तरफ से भी हो सकती है, नौकरी में भी हो सकती है या संतान की तरफ से भी हो सकती है। तो शुभ समाचार आपको इन दो दिनों में मिलना निश्चित है। धन लाभ हो भी होगा और आप जो भी कार्य करते हैं उन कार्यों में भी आपको सफलता देखने को निश्चित तौर पर मिलेगी। तो इस समय का आप पूरा लाभ उठा सकते हैं और इस समय में जो भी आप कार्य करते हैं वो आपके लिए अच्छे ही रिजल्ट्स लेकर आएंगे। तो पूरे आत्मविश्वास के साथ, पूरे दृढ़ निश्चय के साथ आपको बस अपने कार्यों पर ध्यान देना है। अब बात करते हैं प्रेम संबंध, विवाह संबंध, पारिवारिक जीवन। तो आप इस समय विवाह के बंधन में बंध सकते हैं। आपकी हो सकता है विवाह की डेट हो इन दिनों में, तो आप इस समय आपकी ज़िंदगी में एक बड़ा बदलाव आए, यानी आप शादीशुदा हो जाएं। तो इस समय आपको अपने साथी के प्रति नज़रिया जो है वो बहुत अच्छा रखना है और इस समय किसी तरह का प्रलोभन आपको दिया जा सकता है तो उससे आपको बचना है। जो भी आप फैसला लेते हैं इन दिनों में उसमें अच्छी तरह से सोच समझ कर लें। विवाह प्रस्ताव आपके लिए आएंगे, सोच समझ कर फैसले लें, क्योंकि ये सिर्फ आपके लिए पूरी ज़िंदगी भर का साथ होगा, सिर्फ समय बिताने का वक्त ही नहीं होगा। तो जो भी फैसला लेना है सोच समझ कर ही लेना है। अब बात करते हैं विद्यार्थियों के लिए कि विद्यार्थियों के लिए कैसा समय होगा। तो जिन लोगों ने, जो हायर एजुकेशन से जुड़े लोग हैं, जो हायर एजुकेशन कर रहे हैं, उन्होंने किसी कंपनी के लिए अप्लाई किया हुआ है तो उनको मल्टीनेशनल कंपनी से ऑफ़र आ सकते हैं। आपका प्लेसमेंट इस समय हो सकता है, जो आपके लिए बेहद खुशी की बात होगी। तो जो भी प्लेसमेंट आपका होता है आप उसे स्वीकार ज़रूर करें। अगर छोटे से शुरुआत होती है तो छोटे से शुरुआत करें। छोटी शुरुआत से ही इंसान ऊंचाई तक पहुंचता है। तो ये ना सोचें कि नहीं आप, ये आप के लायक नहीं है। अगर बहुत ही आपका मन नहीं मानता है तब की बात अलग है, वरना आप शुरुआत ज़रूर करें अगर ऐसा होता है।
तो छोटे बच्चों की बात करें तो इस समय उनका मन जो है वो अच्छा रहेगा, मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे, पढ़ाई पे फोकस भी कर पाएंगे और आपकी बात भी मानेंगे। साथ ही बच्चों की तरफ से कोई खुशखबरी भी इस समय आपको देखने को मिल सकती है। स्वास्थ्य की बात करते हैं तो ये स्वास्थ्य के लिए आपके लिए सावधानी भरा समय होगा। वाहन चलाते समय आपको सावधानी निश्चित तौर पर बरतनी है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। वरना छोटी मोटी दुर्घटना का योग है। तो इस समय आप चाहे टू व्हीलर चलाते हैं या फोर व्हीलर चलाते हैं, गति को आप संयम करके चलाएं, यानी सावधानी से चलाएं। पैदल और वाहन चलाते समय भी सतर्क रहने की आवश्यकता होगी। ध्यान रखें, आप रोड पर यातायात के नियमों का पालन करें। अगर आप पैदल चल रहे हैं तब भी आपको निश्चित तौर पर संभल कर चलना होगा। तो सावधानी अगर आप रखेंगे तो आप निश्चित तौर पर अच्छे रहेंगे और कुछ भी परेशानी नहीं होगी। बस थोड़ी सी सावधानी और इन दो दिनों को बेहतरी के साथ आप व्यतीत कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।